ख़वर कानपुर नगर से फिर्दे रोव इसेशक डॉक्टर अभिनीत गुपता ने अचानक होने वाली बेहोशी सीकॉपी के लक्षन और इनसे बचाओ के तरीके बारे में व्याख्यान में भाग लिया डॉक्टर गुपता ने बताया कि इसी कॉपी एक गंभीर बिमारी है जिससे मरीज अचानक बेहोशी की हालत में चला जाता है उसके शरीर में रग्त का प्रभापरभावित होता है जो मरीज के लिए घातर साबित हो सकता है इससे उसकी जान भी जा सकती है इसी कॉपी जैसी विमारी से सेक्रों लोगों की जन प्रतिवर्श जाती रहती है। विमारी से मारी से लोगों की जाती है। बंची जाती है। शॉब्सकार नमस्कार आई आई जाती है। आये में कानपूर के तत्तवधान में हम लोग ने जो अचानक होने वाली बेहोशी है, जिसे हम मेडिकल भाषा में सिंकपी कहते हैं, उस पर चर्चा की है, उसके कारणों पर उसके लिए जो निदान है और उसका इलाज किस तरह से किया जाए इस पर चर्चा हुई, मैं आम ज जान के लिए खत्रे वाले हो सकते हैं, ऐसे मैं आपको अपने चिकितसक के पास जाकर जो उचित खिलाज और उचित निदान के लिए जो चीजें बताते हैं, वो करना चाहिए, कुछ लाइफ स्टाइल प्रकॉशन के लिए मैं बताना चाहूंगा, जैसे कि गर्मी के मौसम उचित मात्रा में पानी और नमक का सेवन, फास्टिंग ना करें, व्रत ना रखें, जो अधिक उमर के लोग हैं, जो वैस्ट लोग हैं, और जो भुजुर्ग लोग हैं, वो लेट के खड़े होने में थोड़ा सा समय दें, अचानक पोजिशन अपनी नहीं बदलें, और ब ब्लड पैशर के मरीज हैं, उनके लिए कभी-कभी खत्रे वाली थाबित हो सकती हैं, तो ब्लड पैशर की दवाईयां लेने के साथ नमक की मात्रा का सेवन उप्युक्त मात्रा में करें, ना अधिक ना कम, और फाइनली अगर आपको इस तरह के कोई सिम्टम्स होते हैं, आ अपने मिम्बर्स के लिए ज्यानवर्दक CMEs याख्यानों को आयोग करता है, जिसमें हमारे मिम्बर्स की नॉलिज अपडेट होती है, इसमें जो बिसने से के डॉक्टर हैं, वो समसमाईक बिसेओं के बारे में, ने-ने इलाजों के बारे में, ने-ने आधुरिक्तम विध अकसर आयुद करता रहता है, तो आज हमारा जो व्याख्यान है, काडिलव जी पे जो अचानक से होने वाली वाली वेवसी, जिसको सिको भी बोलते हैं, इसके वारे में बहुती कॉमन जिस्तिती है, इसके अचानक से कुई अब श्यक्ती खडा हूआ और वेवस हो गया, तॉप्टर अबनीद बुक्ता उन्होंने आज का व्याख्यार निया है और सभी टॉप्टरों को उनकी नॉलेज को अप्डेट करा है करा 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 तॉप्टर है। आनपुर से विशाल सैनी की रिपोर्ट, न्यूजब भारत